जी हाँ दोस्तों, best phones under twenty thousand. आज हम डालेंगे इन फोन्स पे नजर और ये बताएंगे कि मतलब जितने भी फोन अभी लॉन्च हुए हैं उसमें से बीस हजार रुपए के नीचे, मतलब पंद्रह से बीस हजार रुपए में आप कौन सा खरीद सकते हैं, कौन सा है आपके लिए मतलब सबसे बेस्ट फोन। आइए पता लगाते हैं इसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हम टेक की बात Guiding Tech यानी gt hindi के साथ। तो दोस्तों सच बताऊं तो फोन्स इतने हैं कि लिस्ट बहुत लंबी होने वाली है, इसलिए मैं एकदम टू the point precise रहूंगा। स्पेसिफिकेशन, प्रोज एंड कॉन्स, मतलब फोन के नाम के साथ ये तीनों चीज बताऊंगा और आगे बढ़ूंगा। एंड कोई दोस्तों यहाँ पे ऐसा ही बात नहीं है कि लास्ट फोन बेस्ट है, फर्स्ट फोन वर्स्ट है, कुछ नहीं है। सारे के सारे फोन आप जरूर देखिएगा। तो सबसे पहला फोन है दोस्तों लिस्ट में Poco X four Pro five G and अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे में फोर प्लस सिक्सटी फोर वाला जो वेरिएंट है वो आपको मिल जाता है Snapdragon six ninety five, six point six seven inches का one twenty hertz super AMOLED full H D plus display है, sixty four plus eight plus two का यहाँ पे आपको कैमरा मिलता है, सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, पांच हजार मिली एम्पियर की battery with sixty seven watt charging. अब अगर प्रोज की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा सही है। मतलब अगर आप कैमरा मॉड्यूल देख लो, इसका पूरा का पूरा जिस जिस तरीके का बिल्ड है वो देख लो, गोरिल्ला ग्लास का बिल्ड है, तो वो सारी चीजें दोस्तों काफी ज्यादा बढ़िया है, अर्गोनॉमिक डिजाइन है। इसी के साथ साथ आपको सेवन फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट मिलता है। M I U I thirteen दोस्तों यहाँ पे बढ़िया है, एमोलेड डिस्प्ले है एंड अगर पुराने फोन से अगर कंपेयर करें पोको से तो काफी ज्यादा हल्का भी है। अब इसमें दोस्तों अगर कैमरा परफॉर्मेंस की बात करूं तो Redmi Note eleven के कैमरा परफॉर्मेंस में जो पोर्ट्रेट है उससे कैमरा परफॉर्मेंस ज्यादा बढ़िया है। अब कमियों की बात करते हैं तो Snapdragon six ninety five Poco के इस पर्टिकुलर प्राइसिंग में अगर आप दूसरे कंपेयर करते हैं तो थोड़ा सा मतलब इतना ज्यादा पावर एफिशिएंट नहीं है एंड आप हाईएस्ट सेटिंग्स में गेम नहीं खेल सकते हैं। अब उसके अलावा यहाँ पे आपको Android eleven based on M I U I मिलता है, एंड्रॉइड ट्वेल्व के लिए थोड़ा वेट करना पड़ सकता है, आउट ऑफ the box नहीं है। अब ये फोन दोस्तों एक ओवरऑल वेल बैलेंस्ड, हर एक मतलब पहले के पोको फोन्स क्या होता था कि सिर्फ और सिर्फ आपके परफॉर्मेंस में ध्यान देते थे, बट इस बार दोस्तों इन्होंने एक वेल बैलेंस्ड फोन बनाया एंड अगर आप उस तरीके से देखें तो काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है। नेक्स्ट फोन है दोस्तों लिस्ट में Redmi Note eleven Pro Plus, जो कि इक्कीस हजार रुपए का है, लेकिन डिस्काउंट वगैरह मिला करके आप इसको बीस हजार का खरीद सकते हैं card discount. Snapdragon six ninety five है, one twenty hertz super AMOLED display, hundred and eight plus eight plus two with sixteen megapixel selfie camera, पांच हजार मिली एम्पियर की battery with sixty seven watt charging. Pros की बात करते हैं तो डिजाइन काफी सही है, फ्लैट एज डिजाइन है, तो थोड़ा सा नया डिजाइन ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। M I U I thirteen काफी ज्यादा फ्लूइड है, काफी ज्यादा एफिशिएंट है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, डिस्प्ले काफी ज्यादा सही है, एक सौ बीस हर्ट्ज का super AMOLED full H D plus, outdoor visibility काफी ज्यादा सही है। वो एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा है जिसमें आपको काफी ज्यादा details, H D R, dynamic range काफी ज्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। बट कॉन्स की अगर बात करें तो दोस्तों फोन अभी भी एंड्रॉइड इलेवन बेस्ड है और उसमें आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व के लिए अपडेट के लिए वेट करना पड़ेगा। स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी फाइव का है which has a lot of restrictions at this particular price point. And overall दोस्तों अगर आप मेरी बात माने तो Poco X four Pro five G अगर आपको फ्लैशी डिजाइन पसंद आ जाता है तो it makes a bit more sense than this.
नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं Realme nine four G के बारे में, जो कि सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिलता है। Six plus one twenty eight G B, Snapdragon six eighty का प्रोसेसर है, इसमें भी ninety hertz super AMOLED full H D plus है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का primary camera with eight megapixel ultra wide, sixteen megapixel selfie, पांच हजार मिली एम्पेयर की battery with thirty three watt charging. Pros की अगर बात करते हैं तो डिजाइन काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। कैमरा परफॉर्मेंस दोस्तों इसमें आ, जो आपको मिलता है एक सौ आठ मेगापिक्सल का, वो उसका परफॉर्मेंस काफी ज्यादा सही है। आ, अब दूसरे बजट डिवाइसेस में दोस्तों आपको जैसे अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं मिलता है तो वो यहाँ पे नहीं काटा गया है। अल्ट्रा वाइड सेंसर है आपका, इस प्राइस रेंज में होना भी चाहिए। नाइंटी हर्ट्ज सुपर एमोलेड अच्छा डिस्प्ले है एंड कॉन्ट्रास्ट रेशियो वगैरह भी सही है। एंड रियलमी you आई भी दोस्तों यहाँ पे काफी ज्यादा सही है। अब अगर कॉन्स की बात करते हैं तो सिक्स एटी इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में थोड़ा सा मतलब महंगा है, पंद्रह हजार सोलह हजार रुपए के आसपास इसकी प्राइसिंग होनी चाहिए थी। एंड डिस्प्ले दोस्तों एटलीस्ट अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज होता, मतलब मैं पैसों को जस्टिफाई कर पाता अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले होता, ना कि नाइंटी हर्ट्ज का। बट एनीवेज सब चीजों के प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो ये भी आप नजर डाल सकते हैं। नेक्स्ट फोन है दोस्तों लिस्ट में Realme nine Speed Edition and ये आता है बीस हजार रुपए का with Snapdragon seven seventy eight, one forty four hertz का I P S L C D full H D plus display, forty eight megapixel का प्राइमरी कैमरा, सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी, पांच हजार मिली एम्पेयर की battery with thirty three watt charging. अगर प्रोज की बात करते हैं, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का जो डिस्प्ले है वो काफी ज्यादा सही है, बट एल सी डी है। उसके अलावा स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट है इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में। इसके साथ आपको five G with good performance मिल जाते हैं, Realme you आई अच्छा है एंड डिसेंट कैमरा परफॉर्मेंस है। लेकिन दोस्तों अगर कॉन्स की बात करते हैं इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में तो I would have preferred ninety hertz AMOLED या फिर six over one forty four hertz L C D. And उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी यूजफुल सेकेंडरी कैमरा नहीं मिल रहा है, सिर्फ तीस वाट की चार्जिंग है बीस हजार रुपए में। तो I think Realme ने इस पर्टिकुलर फोन पे सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस पे डाला है। And of course if you really want just the performance, camera secondary है और कुछ और भी ज़्यादा सेकेंडरी है, तब आप इस Realme वाले फोन को देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं Moto G seventy one के बारे में, जो कि उन्नीस हजार रुपए में आपको देता है Snapdragon six ninety five G, AMOLED display से कि सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज पे है, पचास megapixel plus eight megapixel with sixteen megapixel selfie है, पांच हजार मिली एम्पेयर की battery with thirty watt charging. अब प्रोस की बात करते हैं तो स्टॉक एंड्रॉइड है थिन सील्ड सिक्योरिटी के साथ, वो तो हर एक मोटोरोला में हमको लगता है स्टैंडर्ड हो गया है। कलर एक्यूरेट एमोलेड डिस्प्ले है, लेकिन वो दोस्तों सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज में है, तो ये एक कॉन है। एंड्रॉइड ट्वेल्व भी आउट ऑफ the box नहीं है, तो ये भी एक कॉन है। एंड बोरिंग डिजाइन है, but of course you get thirteen five G bands. And Motorola की हिस्ट्री में दोस्तों ये अर्गोनॉमिक फोन है, मतलब I am saying कि अंधों में काना राजा है लिटरली। इतना भी सुंदर डिस्प्ले नहीं है, बट मोटोरोला की बजट फोन की हिस्ट्रीज में ये एक हल्का डिवाइस है। बढ़ते हैं दोस्तों हम अगले फोन की तरफ, जो कि Redmi Note eleven S, जो कि आता है अठारह हजार पांच सौ रुपए के आसपास with eight plus one twenty eight G B, Helio G ninety six का प्रोसेसर है, ninety hertz super AMOLED full H D plus display है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का primary with eight plus two plus two with sixteen megapixel selfie, पांच हजार मिली एम्पेयर की बैटरी है with thirty three watt charging. Pros की बात करें तो डिजाइन काफी ज्यादा सही है, M I U I thirteen है which is quite fluid. Performance दोस्तों यहाँ पे आपको Helio G ninety six की डिसेंट देखने को मिल जाएगी। कैमरा यहाँ पे आपको एक सौ आठ मेगापिक्सल का मिलता है जिसमें कि क्लैरिटी वगैरह अच्छी है, शार्पनेस अच्छी होती है फोटोज में, एंड जो डिस्प्ले है आ, वो काफी ज्यादा सही है। इसके बाद दोस्तों इसके कॉन्स की बात करें तो अभी भी एंड्रॉइड इलेवन है एंड जो हीलियो जी नाइंटी सिक्स है वो थोड़ा सा पुराना प्रोसेसर है एंड फाइव जी सपोर्ट नहीं है उन्नीस हजार रुपए के आसपास। तो ये आप देख लीजिएगा डिवाइस कि किस तरह से आपको लेना है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्तों उस डिवाइस की तरफ जो कि सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस के लिए बना है, Tecno POVA five G eight plus one twenty eight है, उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का विद डिमेंसिटी नाइन हंड्रेड। इसमें आपको सिक्स पॉइंट नाइन इंचेस का बड़ा I P S L C D one twenty hertz का डिस्प्ले मिलता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का primary camera, Q V G A camera है एंड I don't know क्यों वो वी जी ए कैमरा है, टू मेगापिक्सल का एक और लेंस मिलता है, सिक्सटीन मेगापिक्सल का selfie, six thousand M H battery with eighteen watt charging. अब देखो ये जो फोन है ना, it is all about display, मतलब दिखने में सुंदर है, डिस्प्ले बढ़िया है और परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे काफी ज्यादा सही मिलती है। तो उस तरीके से this is a very good device. अगर आपको एक फोन चाहिए इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में जिसमें आपको पावर, बैटरी ये सब अच्छी मिले तो आप इस फोन को ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस फोन पे आप कैमरे पे निर्भर नहीं कर सकते, कैमरा इसका एकदम इतना अच्छा नहीं है and the O S part also, मतलब इसका जो ओ एस है वो भी इतना ज्यादा रिफाइंड नहीं है। बट उन दोनों चीजों को छोड़ करके this is a very good device. Next बढ़ते हैं दोस्तों Samsung Galaxy F twenty three की तरफ जो कि आता है सत्रह हजार रुपए के आसपास एंड यहाँ पे आपको मिलता है Snapdragon seven fifty G with six point six inches of I P S L C D one twenty hertz display, fifty megapixel primary, eight megapixel ultra wide, five thousand M H battery with twenty five watt charging. Pros में दोस्तों वही तीन चीजें हैं, वन you आई, अच्छा कैमरा और सेवन फिफ्टी जी का जो परफॉर्मेंस है। मतलब सैमसंग uh, की बात करते हैं तो One U I is a very good thing that you get in almost all the phones now from Samsung. One U I core नहीं रहता, वन you आई पूरा रहता है। उसके अलावा सेवन फिफ्टी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा है। So this is a very good phone for that particular thing. But यहाँ पे दोस्तों आपको चार्जर नहीं मिल रहा बॉक्स के अंदर और ना ही आपको केस या कवर मिलता है, ना ही आपको कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर मिलता है, तो उसके लिए अलग से पैसे देने पड़ते हैं। बेजल्स इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है एंड डिज़ाइन दोस्तों इस फोन का थोड़ा सा और बेटर हो सकता था, बट उसके अलावा एक it's a very decent phone. अब सैमसंग की तरफ से दोस्तों एक और फोन है एन थर्टी थ्री जो कि आता है Exynos one two eight zero के साथ एंड यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का T F T L C D one twenty hertz full H D plus display देखने को मिलता है। सो बेसिकली दोस्तों ये प्रोज में अगर देखें तो आपको फाइव जी फोन मिलता है जिसमें आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा एंड डिसेंट कैमरा है एंड वन you आई है। बट अगेन दोस्तों इसमें चार्जर बॉक्स के अंदर नहीं है और थोड़ा सा जो डिजाइन है वो बोरिंग है। एच डी आर दोस्तों फोटोज के थोड़े से और बेटर हो सकते थे। अब अगले फोन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है Realme की तरफ से लेटेस्ट एकदम फाड़ा फाड़ी फोन जो कि है Narzo fifty Pro। And हमने दोस्तों इस पर्टिकुलर फोन का भी रिसेंटली कंपैरिजन भी किया है तो वो जरूर आप देखिएगा। वैसे अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करें लगभग बाईस हजार रुपए में MediaTek Dimensity nine two zero मिलता है, सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का ninety hertz full H D plus AMOLED display मिलता है जो कि हजार निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। कैमरा आपको यहाँ पे forty eight plus eight plus two with sixteen megapixel selfie and पांच हजार मिली एम्पियर की battery with thirty three watt charging.
अब अगर प्रोस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो काफी ज्यादा बढ़िया है एंड उसके साथ साथ जो आपको यहाँ पे प्रोसेसर मिलता है MediaTek Dimensity nine two zero, उसकी परफॉर्मेंस भी काफी सही है for the particular price. Five G processor है तो आपको फाइव जी का नेटवर्क जब इंडिया में आएगा तब मिल जाएगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छी है और ये आ, अगर आप इससे आ, अगर आप हमारे कंपैरिजन देखेंगे तो आपको उसके बारे में और ज्यादा जानकारी देखने को मिल जाएगी। Android twelve out of the box है तो this is also an added advantage. अब दोस्तों यहाँ पे अगर कॉन्स की बात करें तो हमें यहाँ पे कोई कॉन्स मिले नहीं है, बट हाँ एक बात का ध्यान रखना कि अगर आपको कार्ड ऑफर नहीं मिलता है तब इसकी जो प्राइसिंग है वो बीस हजार रुपए से ऊपर चली जाती है। तो मेक श्योर भाई दोस्ती यारी में कार्ड वगैरह कहीं से जुगाड़ कर लेना और उसका कार्ड डिस्काउंट लगा लेना ताकि आप इसे असली वैल्यू फॉर मनी पे खरीद पाए। तो ये थे वो सारे के सारे फोन्स जो आप बीस हजार रुपए के नीचे खरीद सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक थम्स अप जरूर दीजिएगा। हमारे चैनल gt hindi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अपने अगले वीडियो में आप सभी से मिलने की आशा रखते हुए गुड बाय।